नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामना। और आज है एक जनवरी, तो आज के करंट अफेयर के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। Exam study को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें व बेल आइकन को दबाएं ताकि आगे की वीडियो के notifecation आपको मिलते रहें। सबसे पहले कल के वीडियो में लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, उसके बारे में चर्चा करते हैं। केंद्र सरकार ने किस संगठन को प्रतिबंधित संगठन घोषित किया है? आरएसएस को, केएलएफ को, भीम आर्मी को या तहरीक ए इंसाफ को? इसमें करेक्ट आंसर है केएलएफ को। केंद्र सरकार ने केएलएफ संगठन को प्रतिबंधित संगठन घोषित किया है। इसकी पूरी डिटेल कल के वीडियो में है। अब आज के करंट अफेयर के बारे में चर्चा करते हैं। पहला है क्वेश्चन है, हाल ही में किस महान फिल्म निर्माता का निधन हो गया है? इसमें ऑप्शन है मधुर भंडारकर, दूसरा ऑप्शन है मृणाल सेन, तीसरा ऑप्शन है प्रकाश झा और चौथा है कादर खान। इसमें करेक्ट आंसर है मृणाल सेन। हाल ही में मृणाल सेन महान फिल्म निर्माता का निधन हो गया है। यही है मृणाल सेन, महा, महान फिल्मकार मृणाल सेन का कोलकाता में पचानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। वह पद्म भूषण और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार विजेता थे। कॉन्स फिल्म फेस्टिवल सहित बारह अंतर्राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों के प्राप्तकर्ता मृणाल सेन भी इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन के सदस्य थे। दूसरा क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने अंडमान और निकोबार के कितने द्वीपों को पुनर्नामित किया है? इसमें पहला ऑप्शन है पाँच, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है सात, चौथा ऑप्शन है दो। इसमें करेक्ट आंसर है तीन। पीएम मोदी ने अंडमान और निकोबार के तीन द्वीपों को पुनः नामित किया है। अंडमान और निकोबार है तो उसके बारे में चर्चा करते हैं। अंडमान और निकोबार का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। वहाँ के राज्यपाल उपराज्यपाल जगदीश मुखी हैं और अंडमान निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पचहत्तर वर्ष पहले नेताजी द्वारा पोर्ट ब्लेयर में राष्ट्रीय ध्वज फहराने को अंकित करते हुए डेढ़ सौ फीट ऊंचा तिरंगा फहराया। अंडमान और निकोबार को पुनः तीन नामित द्वीप है। रास का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा गया है। नील का नाम बदलकर शहीद द्वीप रखा गया है और हेवलॉक का नाम स्वराज द्वीप रखा गया है। द्वीपों का मुख्य धारा के विकास से जोड़ने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार औद्योगिक विकास नीति की घोषणा की। प्रधानमंत्री ने इस विशेष दिन पर एक स्मारक डाक टिकट, इसका पहला दिन कवर और पचहत्तर रुपये का सिक्का भी जारी किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं की राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप का तीसरा संस्करण हाल ही में कहाँ पर शुरू हुआ? पहला ऑप्शन है विराटनगर, दूसरा है हैदराबाद, तीसरा विजयनगर, चौथा है चेन्नई। इसमें करेक्ट आंसर है विजयनगर। महिलाओं की राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप का तीसरा संस्करण विजयनगर में शुरू हुआ है। विजयनगर ये कर्नाटक में है। तो कर्नाटक का गठन 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। कर्नाटक की राजधानी बंगलोर है और कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं एच डी कुमार स्वामी और यहाँ के राज्यपाल हैं Vajubhai Vala. Boxing federation of India BFI के अध्यक्ष हैं अजय सिंह। देश की शीर्ष मुक्केबाज शीर्ष सम्मान के लिए तैयार है। यह टूर्नामेंट जेएसडब्ल्यू स्पोर्ट्स के स्वामित्व वाले इंस्पायर इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स में आयोजित किया गया है। विश्व चैंपियनशिप के रजत और कांस्य पदक विजेता मुक्केबाज सोनिया चहल, लवलीना बोरगोहिन, पिंकी जागड़ा और निखत जरीन शीर्ष सम्मान को प्राप्त करने की स्पर्धा में एक दूसरे को पछाड़ने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अनुसूचित बैंक के रूप में कार्य करने के लिए आरबीआई को मंजूरी मिली है? ईएसएफ, एसएफबी या केपीएफ बैंक या एमकेएम बैंक या एसटीई बैंक। इसमें करेक्ट आंसर है ESAF SFB. ESAF SFB अनुसूचित बैंक के रूप में कार्य करने के लिए आरबीआई की मंजूरी मिली है। यही है ESAF bank. ESAF small finance bank है। इसकी स्थापना 10 मार्च 2017 को हुई। इसका मुख्यालय त्रिशूर में है और इसके चेयरमैन हैं मिस्टर प्रभा रविंद्रनाथन और एमडी और सीईओ हैं के पाल थॉमस। और ईएसएफ लघु वित्त बैंक को आरबीआई द्वारा अनुसूचित बैंक के रूप में संचालित करने के लिए मंजूरी मिल गई है। इसके साथ ही ईएसएफ लघु वित्त बैंक को केरल का पांचवा अनुसूचित बैंक बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के मंत्रिमंडल ने चीनी मुद्रा में पांडा बांड जारी करने की मंजूरी दी है? इसमें ऑप्शन है पहला भारत, दूसरा है पाकिस्तान, तीसरा नेपाल, चौथा है बांग्लादेश। इसमें करेक्ट आंसर है पाकिस्तान। हाल ही में पाकिस्तान के मंत्रिमंडल ने चीनी मुद्रा में पांडा बांड जारी करने की मंजूरी दी है।
पाकिस्तान है तो पाकिस्तान की स्थापना 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई और इस्लामिक गणराज्य 23 मार्च उन्नीस सौ छप्पन को और इसकी राजधानी है इस्लामाबाद और प्रधानमंत्री हैं पाकिस्तान के इमरान खान और राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी और राष्ट्रगान है कौमी तराना। पाकिस्तान की कैबिनेट ने चीन के पूंजी बाजारों से ऋण लेने के लिए पहले रनमिनबी मूल्य वर्ग पांडा बॉन्ड्स को जारी करने की मंजूरी दी। देश ने, ने अमेरिकी डॉलर के साथ चीनी मुद्रा को एक स्थिति देने के लिए एक कदम बढ़ाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छह नंबर, स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2018 से किसे सम्मानित किया गया है? इसमें ऑप्शन है पहला जयपुर नगर निगम, दूसरा इंदौर नगर निगम, तीसरा हैदराबाद नगर निगम और चौथा है मुंबई नगर निगम। इसमें करेक्ट आंसर है हैदराबाद नगर निगम। स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2018 हैदराबाद नगर निगम को सम्मानित किया गया है। ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम को स्वच्छता सर्वेक्षण 2018 रैंकिंग में ठोस अवशेष प्रबंधन में बेस्ट कैपिटल सिटी से सम्मानित किया गया है। जी एच एम सी चार हजार इकतालीस शहरों में सत्ताईसवें स्थान पर भी था। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो लाइक जरूर करें व शेयर करना ना भूलें। अगला क्वेश्चन है सात नंबर, पुस्तक early Indians the story of our own story and where we come from का अनावरण किया गया है, इसके लेखक कौन है? और इसमें ऑप्शन है चेतन भगत, दूसरा है टोनी जोसेफ, तीसरा है कुमार विश्वास, चौथा है गणेश बेरवाल। इसमें करेक्ट आंसर है टोनी जोसेफ। टोनी जोसेफ इस पुस्तक के लेखक हैं। पुस्तक पहले भारतीयों के प्रवास के बारे में बात करती है जिन्हें आर्यन के रूप में भी जाना जाता है, जो पैंसठ हजार वर्ष पहले यहाँ पहुंचे थे। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर, आरबीआई रिपोर्ट के अनुसार बैंकों ने डिफॉल्टरों से कितने रुपए वसूले हैं? इसमें पहला ऑप्शन है 500 करोड़, दूसरा है 2000 करोड़, तीसरा है पचपन सौ चौबीस करोड़, चौथा है चालीस हजार चार सौ करोड़। इसमें करेक्ट आंसर है चालीस हजार चार सौ करोड़। आरबीआई रिपोर्ट के अनुसार बैंकों ने डिफॉल्टरों से चालीस हजार चार सौ करोड़ रुपए वसूले हैं। आरबीआई है तो आरबीआई का गठन 1 अप्रैल 1935 को हुआ कोलकाता में और 25वें गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। इसका मुख्यालय मुंबई में है और मार्च 2018 को समाप्त हुए वित्तीय वर्ष में बैंकों ने डूबत ऋण की चालीस हजार चार सौ करोड़ रुपए की वसूली की, जबकि वित्त वर्ष 2017 में अड़तीस हजार पाँच सौ करोड़ रुपए वसूले गए। जिन विभिन्न चैनलों के माध्यम से ऋणदाताओं ने अपने डूबते ऋणों को वापस प्राप्त किया उनमें insolvency and bankruptcy code IBC और सारफेसी अधिनियम, ऋण वसूली न्यायाधिकरण डीआरटी और लोक अदालत आदि शामिल हैं।
अगला क्वेश्चन है, 9 दिसंबर 2018 को ऑस्कर और ग्रैमी विजेता नॉर्मन गिबेल का इक्यानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। वह थे। ऑप्शन है गीतकार, दूसरा है अभिनेता, तीसरा है निर्देशक, चौथा है डांसर। इसमें करेक्ट आंसर है गीतकार। 9 दिसंबर 2018 को ऑस्कर और ग्रैमी विजेता नॉर्मन गिबेल का इक्यानवे साल की उम्र में निधन हो गया। वह गीतकार थे। यही हैं। इन्होंने killing me softly with his song song और द गर्ल फ्रॉम इपनेमा के गीत लिखने के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता था। इन्हें उन्नीस सौ चौरासी में song writers of hall of fame में भी शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, शेख हसीना की पार्टी अवामी लीग ने रविवार को हुए आम चुनाव में कितने सीट जीती? इसमें ऑप्शन है दो सौ छियासठ, दूसरा एक सौ पचासी, तीसरा दो सौ नब्बे, चौथा तीन सौ दो। इसमें करेक्ट आंसर है दो सौ छियासठ। शेख हसीना की पार्टी अवामी लीग ने रविवार को हुए आम चुनाव में दो सौ छियासठ सीटें जीती हैं। ये बांग्लादेश की हैं तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है और यहाँ के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हमीद और प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना और बांग्लादेश की मुद्रा है टाका। आवामी लीग ने जहां दो सौ छियासठ सीट पर जीत दर्ज की है, वहीं इसकी सहयोगी जतिया पार्टी ने 21 सीटें अपने कब्जे में की है। वहीं विपक्षी गठबंधन नेशनल यूनिटी फ्रंट महज सात सीटों पर जीत दर्ज कर सका। आज का करंट अफेयर पूरा हुआ। वीडियो को लाइक ज़रूर करें व शेयर करना ना भूलें। और लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं, उसका जवाब कमेंट करके ज़रूर बताएं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? इसमें ऑप्शन पहला है जयपुर, दूसरा है ऑप्शन अजमेर, तीसरा है बीकानेर, चौथा अलवर। जो करेक्ट आंसर हो वो कमेंट में ज़रूर करें। और इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर अभी तक अपना यूट्यूब चैनल Examstudy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आगे की वीडियो के notifecation आपको मिलते रहें। और फेसबुक पेज को लाइक करने के लिए Examstudy सर्च करके फेसबुक पेज को लाइक करें और इंस्टाग्राम पर फॉलो करने के लिए Examstudy वन लगाकर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और धन्यवाद दोस्तों।